और बात जानवरों की संख्या की नहीं है। मेरा पॉइंट ये है कि जब आप किसी एनिमल को मार के खाते हो तो वो उनको तड़पता हुआ आप कैसे देख सकते हो? मतलब आप में इतनी भी सेंस नहीं है कि उनको दर्द होता होगा। आपको भी तो दर्द होता होगा, कभी चोट लगती है तो आप इतना सेंस नहीं कर सकते कि सामने वाले को, एनिमल को भी कितना दर्द होता होगा।
हाँ तो आप लोग भी तो पेड़ पौधे सब्जियां वगैरह खाते हो और साइंटिफिकली ये प्रूव हो चुका है कि पेड़ पौधे सब्जियां सब में जीव होता है।
हाँ, और साइंटिफिकली ये भी प्रूव हो चुका है कि पेड़ पौधों में नर्वस सिस्टम नहीं होती है, उनमें ब्रेन भी नहीं होता है। अगर कोई सिस्टम ही नहीं है तो उनको दर्द भी नहीं होता है। वो सिर्फ पानी, हवा और लाइट को सेंस कर सकते हैं।
हाँ ठीक है चलो, लेकिन पोषक तत्वों का क्या?
शरीर को ज़रूरी न्यूट्रिशन चाहिए, वो सारे न्यूट्रिशन पेड़ पौधे वनस्पतियों में नहीं मिलते हैं, उसके लिए मांस खाना ज़रूरी होता है। हमको आपकी तरह कुपोषण का शिकार नहीं होना है, ठीक है? हम तो खाएंगे। सुनो, रिसर्च है ना, रिसर्च बहुत हो चुका है इस पे, वेज फूड पे, ठीक है? तो वेज वालों के पास इतनी वैरायटी का खाना है ना कि उनके पास कोई न्यूट्रिशन या कोई पोषक तत्व जो भी हो, कार्बोहाइड्रेट हो या प्रोटीन हो या और कोई भी न्यूट्रिशन, विटामिन विटामिन, कोई किसी की भी कोई कमी नहीं है वेज फूड में, ठीक है? सब कुछ अवेलेबल है। उल्टा रिसर्च ये कहता है कि जो नॉन वेज खाते हैं उन लोगों को कई टाइप की बीमारियां होती है, जैसे हार्ट डिसीज होता है, गेल स्टोन होता है, अपेंडिक्स होता है, रेड मीट से कैंसर होता है, ठीक है? तो पहले अपने गरीबान में झांक के देखिए उनसे कितनी बीमारी होते हैं। उल्टा वेज वाले रिसर्च ये कहता है कि वेज वाले ज़्यादा जीते हैं नॉन वेज खाने वाले की कंपेयर में। और दुनिया में कई सारे vegetarian और वीगन बॉडी बिल्डर भी है जो बहुत अच्छी बॉडी बनाते हैं, सिक्स पैक भी बनाते हैं, तो उनको तो कभी कोई न्यूट्रिशन की कमी नहीं हुई। तो ये सब जो है ना, आपको कोई पढ़ाता रहता है पट्टी, उनको सुनना बंद करो और थोड़ा रिसर्च पे भी ध्यान दो। एक बात बोलूँ तुझे, अगर सारे लोग Non-Vegetarian से vegetarian हो गए ना तो दुनिया में करोड़ों लोग बेरोजगार हो जाएंगे। तुझे पता है, कोई आइडिया है कितने लोग इससे रोजगारी पाते हैं? खेती के लिए ज़मीनें कम पड़ जाएगी अगर सारे लोग vegetarian बन जाएंगे तो। कितना बड़ा इकोनॉमिक क्राइसिस आएगा, कोई अंदाजा है तुम्हें?
I agree I I agree.
आपकी ये बात जो है कि लोग, करोड़ों लोग बेरोजगार हो जाएंगे, I agree, क्योंकि दुनिया में बहुत सारे लोग, 90% लोग Non-Vegetarian, तो करोड़ों लोग मीट इंडस्ट्री में काम करते हैं। तो I agree कि बहुत सारे लोगों की जॉब चली जाएगी, इकोनॉमिक सिस्टम सब हिल जाएगी। लेकिन बात यह है कि रातों रात कोई Non-Vegetarian से vegetarian नहीं बनने वाला। ये बहुत धीमी प्रोसेस है, बहुत साल लगेंगे, 50, 60, 100, 200 साल लगेंगे पूरी तरह पूरी दुनिया को Non-Vegetarian से vegetarian बनने में। तो जैसे जैसे लोग vegetarian बनते जाएंगे वैसे वैसे एग्रीकल्चर का बिजनेस भी बढ़ेगा, एग्रीकल्चर में भी काम बढ़ेगा। तो जो लोग यहाँ पे बेरोजगार हुए मीट इंडस्ट्री में वो एग्रीकल्चर ज्वाइन कर लेंगे। धीरे धीरे प्रोसेस होगी ना, ये तो कोई रातों रात तो होने वाली नहीं है। पहले कोई एक शॉप बंद होगी, फिर दूसरी शॉप बंद होगी, तो वो लोग धीरे धीरे ज्वाइन कर लेंगे। तो ये तो कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि ये स्लो प्रोसेस है। रही बात दूसरी ज़मीन की, तो एक रिसर्च स्टडी ये कहता है कि अगर दुनिया की सारी पब्लिक रातों रात भी अगर Non-Vegetarian से vegetarian बन जाए तो सिर्फ 20% एक्स्ट्रा ज़मीन की ज़रूरत पड़ेगी। आपने हेल्थ की बात नहीं की, लेकिन जैसे मैंने पहले बताया कि हेल्थ पे काफ़ी असर पड़ेगा अगर सारी दुनिया vegetarian बन जाएगी। प्रति साल 10% लोग कम मरेंगे। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, एमिशंस। आपको पता है मीट इंडस्ट्री में आपका खाना ओरिजिन से आपके प्लेट तक आता है, वहाँ तक कितना एमिशन क्रिएट करता है, आपको अंदाज़ा नहीं होगा, कभी इंटरनेट पे सर्च करके देखना। तो फूड सेक्टर्स में ये मीट इंडस्ट्री से होने वाला जो एमिशन है वो भी बहुत कम होगा, उससे पर्यावरण को बहुत बहुत फायदा होगा। चलो मैं तुम्हारी सारी बातें मान लेता हूँ, ठीक है, लेकिन एक बात है जो तुम्हें माननी पड़ेगी, उसका तुम्हारे पास कोई जवाब नहीं होगा। क्या? वो ये है कि कुदरत को इंसान ने ऐसा ही बनाया है। हमारा डाइजेस्टिंग सिस्टम ऐसा बना है कि हम पेड़ पौधे भी पचा सकते हैं, हम मांस भी पचा सकते हैं। आप शेर को देख लो, शेर अगर घास खाएगा तो पचा नहीं पाएगा, उल्टी कर देगा वो, ठीक है। तो कुदरत ने हमें ऐसा बनाया है। और कई मिलियंस ऑफ सालों से जो ह्यूमन का इवोल्यूशन हुआ है, जिसमें पहले पैरांथ्रोपस, ऑस्ट्रालोपिथेकस, होमो इरेक्टस, नेएंडरथालेंसिस जैसे इवोल्यूशन से गुजर के हम होमोसेपियंस बने हैं, यानी कि हम आज जैसे दिखते हैं हम होमोसेपियंस हैं। तो हमारे पहले ये जितने भी थे उन सभी ने नॉनवेज खाया है, हमारे पूर्वजों ने मांस खाया, तब हम आज यहाँ पे जिंदा खड़े हैं, ठीक है, बैठे हैं, सॉरी। इन शॉर्ट कुदरत का यही नियम है कि हर ताकतवर जीव कमजोर जीव को मार के खाएगा। तो हमको कुदरत ने ऐसा बना है तो हम क्यों ना मांस खाएं। I completely agree with you. मैं भी यही सोचता था, बिल्कुल यही सोचता था, ठीक है। और मेरा भी थॉट जो है ना इसी बात पे आके अटक जाता था कि कुदरत को इंसान ने ऐसा बनाया है तो फिर हम क्या कर सकते हैं, लोग खाएंगे ही मांस, क्यों नहीं खाएंगे, ठीक है। लेकिन कुछ दिन पहले मैं कुछ सोच रहा था, तब मुझे एक बहुत ही अच्छा विचार आया, ठीक है, इस, इस बात को लेकर। तो मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। उदाहरण के तौर पे कि जैसे सालों पहले जो राजाशाही शासन थे, लोगों ने उनको ख़त्म कर दिया और अब हर जगह लोकशाही शासन आपको देखने को मिलता है, जिसकी वजह से अब लोगों को राजा की वजह से युद्ध में ना जाना पड़े, उसके स्वार्थ की वजह से या उसके पर्सनल जो भी थॉट है उसकी वजह से युद्ध में जाके मरना ना पड़े। दूसरी बात, कुदरत ने पुरुषों को एक से ज़्यादा स्त्रियों के साथ और स्त्रियों को एक से ज़्यादा पुरुषों के साथ शारीरिक संबंध बना सके ऐसा बनाया है। लेकिन समय चलते इंसानों ने ये महसूस किया कि जब हम किसी और के पास जाते हैं या कोई और हमारे पास आता है तो दोनों के लाइफ पार्टनर को तकलीफ होती है। तो ये सब समझने के बाद इंसानों में ये प्रथा विकसित होने लगी कि सिर्फ एक ही लाइफ पार्टनर रखेंगे पूरे जीवन भर। लेकिन आपको इंसान की फितरत तो पता है, फिर कहीं भी जाते थे शिकार करने कहीं पे भी, तो फिर भी कोई किसी को देख लेता था और कांड हो जाते थे। तो फिर बहुत सालों बाद फिर एक और प्रथा आई शादी की, जिसमें लोगों को बैंड बाजा बजा के पूरे मोहल्ले को, पूरे शहर को बताया जाता है कि ये दोनों अब शादी कर चुके, यही दोनों पूरे जीवन भर साथ रहेंगे, तो किसी को भी इन दोनों में से किसी पर भी नजर नहीं डालनी है, जिससे वो लोग दुखी ना हो कि कोई किसी और के पास चला जाए, ठीक है, ये सब वगैरह, और इसके लिए कानून भी बने। तीसरी बात, कुदरत ने इंसानों को किसी और से छीन के खा ले या किसी और का लूट के उस चीज़ को अपना बना ले, ऐसा बनाया था। लेकिन समय चलते इंसानों ने यह भी महसूस किया कि इंसानों को तकलीफ होती है जब उनकी मेहनत की कमाई या कोई कोई भी चीज़ उनसे कोई छीन के ले जाता है, तो उसके लिए भी कानून व्यवस्थाएं बनी हमारे समाज में, ठीक है। फिर दुनिया में एरिया को लेकर, संसाधनों को लेकर कई बड़े-बड़े विश्व युद्ध हुए, तो ये ज़्यादा विश्व युद्ध ना हो इसके लिए यूनाइटेड नेशन बने। फिर पूरे दुनिया में बीमारियां कम फैले उसके लिए अवेयरनेस फैले, उसके लिए वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना हुई। तो ये जो सारी सिस्टम है, हमारा समाज है, ये हमारी व्यवस्था है, इंसानी व्यवस्था, वो सारी दर्द के आधार पर ही बनी है, ठीक है, जिससे इंसानों को कम से कम तकलीफ हो, कम से कम दर्द से गुजरना पड़े और उनकी ज़िंदगी आसान हो, ठीक है। इन शॉर्ट मेरा कहना यह है कि आप इंसानों द्वारा बनाई गई इस कंक्रीट और जंगल वाली दुनिया के व्यवस्था के बीच में रहकर, जहाँ पे दर्द कम हो लोगों को, ऐसी व्यवस्था में रह के आप ये नहीं बोल सकते कि हमको कुदरत ने ऐसा बनाया है इसलिए हम मांस खाएंगे। कुदरत ने तो आपको नंगा बनाया है, नंगा घूमो, नहीं घूम सकते ना, क्योंकि तकलीफ होगी, धूप लगेगी, ठंड लगेगी। तो आपकी तकलीफ तकलीफ है, जानवरों की तकलीफ तकलीफ नहीं है। हाँ, तो ये भी कुदरत की देन हो सकती है ना कि हम ऐसा ही है। नहीं, मुझे यही समझ में नहीं आ रही है दोगलापन क्यों है दुनिया में, कि जब हमें यहाँ पे स्कूल में और हर जगह आपके रिलीजन्स में सब जगह यही सिखाया जाता है, छोटे से बड़े होते तब तक हमें यही सिखाया जाता है कि लोगों की तकलीफों को समझो, ये करो वो करो। फिर इसके बाद हम देखते हैं कि लोग तो जानवर को काट के खा रहे हैं, तो अब हमें समझ में नहीं आ रहा है कि क्या फॉलो करें, सेंसिबल होना चाहिए नहीं होना चाहिए, मुझे यही समझ में नहीं आ रहा है ये दोगलापन क्यों है दुनिया में, मेरे पल्ले नहीं पड़ता। या तो आप ये सब सिखाओ ही मत कि अच्छा करो वो करो ये करो, ये दोगलापन मुझसे डाइजेस्ट नहीं होने वाला। इन लोगों की बातें तो कभी खत्म नहीं होगी, और वैसे स्ट्रांग भी है इन लोगों की आर्ग्यूमेंट। तो देश में नॉनवेज की दुकानें बंद करवाने से पहले दोनों पक्षों को गहराई से समझ लो, क्योंकि इंसान अभी ठीक से इंसानों को ही समझ नहीं पाया है। काफ़ी सवालों के जवाब इंसानों के पास नहीं है, तो लड़ने से अच्छा यही होगा कि आप डिबेट करें। और अगर आपके पास भी कोई स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट है vegetarian और Non-Vegetarian को लेकर, तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, और अगर आपके पास उन आर्ग्यूमेंट्स के जवाब है तो उसमें रिप्लाई कीजिए। लड़िएगा मत, सिर्फ काउंटर आर्ग्यूमेंट दीजिएगा रिस्पेक्टफुली। जब इंसानी व्यवस्था नहीं थी तब हमारे पास ऑप्शन नहीं थे कोई सर्वाइवर के लिए, ठीक है। अब तो हमारे पास ऐसी व्यवस्था है कि सब कुछ बहुत ईजीली मिल जाता है। तो अब ये सिर्फ एक लास्ट चीज़ बची है, खाना। उसके बारे में क्यों कोई नहीं सोचता है, क्यों किसी को इसमें छुपी तकलीफ नहीं दिख रही है?